नाइन देखिए, कह रहा है write the inverse of five under multiplication modulo 11 on the set one to ten इसमें एलिमेंट है, ठीक है। अब समझिए इसको, अब हम लोग इतना बड़ा टेन एलिमेंट है तो मुझे इलेवन रो और इलेवन कॉलम वाला हमें एक क्या करना पड़ेगा, इसका कंपोजिशन टेबल बनाना पड़ेगा, है ना। तो उतना बड़ा करने से अच्छा है कि हम लोग यहाँ से इसको ट्रिकली बना लें, क्योंकि ये छोटा सा क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है, तो इसको हम लोग ट्रिकली ही शॉर्ट टाइप से समझेंगे। आप यहाँ तक आपको पता चल गया होगा अभी तक जितने आप क्वेश्चन बनाए हो एक्सरसाइज में कि अगर मैं मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो की बात करें, मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो दिया हो और यहाँ पे जो एलिमेंट हो, मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो यहाँ 11 कह रहा है, अब 11 से लेस देन यहाँ पे जो भी दिए गए होंगे और इसमें एलिमेंट जो 11 से लेस देन ही दिए गए होंगे, ये तो आपको पता है। और 11 से लेस देन यानी जीरो से लेके इलेवन, जीरो से लेके टेन तक कोई भी आप ले सकते हो, ठीक है। तो इसमें वही सब एलिमेंट है, one to ten, one to ten है। अब इन वन टू टेन एलिमेंट के साथ आप इस मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो 11 जो कह रहा है इसको लगाते हो तो हमें क्या मिलेगा, तो आप ऑपरेशन करोगे वन के साथ इनमें से किसी भी एलिमेंट का, तो हमारा रिमाइंडर यही आ जाएगा, वैल्यू यही आएगा। आप वन के साथ लगा दो यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो 11 वन का, तो क्या आ जाएगा आपका, तो इसमें से मल्टीप्लाई करके 11 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर वन ही बचेगा। वन के साथ आप लगा दो मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो 11 को ऑपरेट कर दो टू के साथ, तो क्या आएगा यहाँ पर, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे टू, टू में इलेवन से डिवाइड करेंगे टू ही आपका रिमाइंडर हो जाएगा। इसी तरह वन के साथ थ्री का ऑपरेशन करते हैं यहाँ पर तो आपका थ्री ही आ जाएगा। वन के साथ आप किसी का भी कर लो, फाइव सिक्स जिसका भी, ए, ए, कोई भी ले सकता है, ठीक है, तो ये वही आ जाएगा। या ऐसे भी कह सकते हैं कि टू के साथ वन का ऑपरेशन करते हैं यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो इलेवन लेकर, तो यहाँ पे हमारा टू ही आएगा। थ्री के साथ करते हैं वन का, तो यहाँ पे हमें थ्री ही मिलेगा, क्योंकि इससे इसे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री और थ्री में इलेवन से डिवाइड करेंगे तो आपका रिमाइंडर ही ना बचेगा। तो हमें यहाँ से ये पता चल रहा है कि आपका आइडेंटिटी एलिमेंट क्या होता है मल्टीप्लिकेशन मॉड्यूलो के लिए, यहाँ पे क्या होगा, और वन होगा। आपका आइडेंटिटी एलिमेंट जो होगा वह क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहाँ से हमें ये पता चल गया कि आइडेंटिटी एलिमेंट क्या है, वन है, क्योंकि वन के साथ किसी भी इस सेट के किसी भी एलिमेंट को ऑपरेशन कर सक करते हैं तो हमें वही एलिमेंट मिल रहा है, तो आइडेंटिटी एलिमेंट वन हो गया। अब देखिए, अब यहाँ पे हमें पूछ रहा है कि फाइव का इनवर्स क्या होगा, इस रूल के अंदर। तो फाइव का इनवर्स यानी कि हमें देखना होगा कि फाइव के साथ इसमें किसका ऑपरेशन करने पर हमें आइडेंटिटी एलिमेंट मिल रहा है। तो मैं देख रहा हूँ, अगर फाइव के साथ सोचो वन को ऑपरेट करोगे तो फाइव वन जा फाइव यानी रिमाइंडर फाइव हो जाएगा। टू को ऑपरेट करोगे तो फाइव टू जा टेन रिमाइंडर आपका टेन ही हो जाएगा। फाइव में थ्री से करेंगे तो फिफ्टीन रिमाइंडर आपका क्या आ जाएगा? फोर आ जाएगा। इलेवन से डिवाइड करके देखेंगे ना जी? तो मैं यहाँ पर ऐसे ही चेक करूँगा तो मुझे एक नाइन एलिमेंट ऐसा मिल रहा है जिसके साथ नाइन में फाइव का ऑपरेशन करूँगा तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करो फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव में इलेवन से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आपका वन आ जाएगा। या फिर नाइन के साथ ऑपरेट करें फाइव को तो हमारा रिमाइंडर वन आ जाएगा। ये ना आएगा वैल्यू। तो हमने देख रहे हैं कि नाइन में ऑपरेशन कर रहे हैं फाइव के साथ या फाइव का कर रहे हैं नाइन के साथ, दोनों कंडीशन में हमें आइडेंटिटी एलिमेंट मिल रहा है। इसका मतलब फाइव का इनवर्स क्या हो गया? नाइन हो गया। तो ये मैंने शॉर्ट में बताया, नहीं तो मैं क्या करता, पूरा टेबल बनाता, बाइनरी ऑपरेशन टेबल फिर बनाता, दो तो थोड़ा बहुत लंबा हो जाता ना। चलिए।